कॉमिक बुक राइटर स्टेनली के सामने सबसे बड़ा चैलेंज था कि वो ऐसे सुपर हिरो को सामने लाएं जिसे पहले कभी न देखा गया हो तब जाकर आइरेन मैन हमारे सामने आया 2. मार्वल ने ब्लेक पैंथर का नाम पहले ब्लेक लेपर्ड रखना चाहा था लेकिन इसका कनेक्शन एक पोलिटिकल पार्टी से था जिसके चलते यह नाम बदला गया 3. पहली एवेंजर कॉमिक बुक को अचानक ही छाप दिया गया था इसका कोई प्लान नहीं बना था 5. थ्रॉग एक मेंधक है जिसके अंदर थौर की पावर है यह पैट एवेंजर्स ग्रूप का सुपर हिरो है 6. क्या आपको पता है कैप्टन अमेरिका कुछ समय तक वेरवॉल्फ भी रहा था 7. आपको बता दें कि भारी भरकम हल्क रियल में ग्रे कलर का है लेकिन यह हरा इसलिए दिखता है क्योंकि यह प्रिंटिंग के लिहाज से सबसे आसान कलर है अच्छी प्रिंट आने की वज़ह से हल्क का कलर हरा रखा गया था और उसके पीछे कोई लॉजिक नहीं था और हरा हल्क सबसे ज्यादा पॉपिलर हो गया आठ कैप्टन अमेरिका की शिल्ड गुल इसलिए है क्योंकि इससे पहले का सुपर हीरो दस शिल्ड भी यही इस्तिमाल करता था और कैप्टन अमेरिका सेम इसके जैसा ही है 9. आपको बतातें चलें कि स्टेनली ने स्पाइडर मेन के नाम में हाइफन इसलिए इस्तिमाल किया था ताकि लोग इसको सुपर मेन जैसा न मानले दत, स्पाइडर मैन को बनाने के बाद स्टेनली शुरुआत में इसका नाम फ्लाइ मैन या इंसेक्ट मैन रखना चाहते थे लेकिन बाद में फाइनल नाम स्पाइडर मैन रखा गया दोस्तों ऐसी ही होलिवूड न्यूज सुनने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बाजू में जो बेल आइकॉन है उसको क्लिक करना ना भूलें ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो आप देख पाएं दोस्तों इस वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूलें